से स्वागत है आपका NewsinMirror में और मैं हूं आपके साथ निशात्री। Jammu का एक ऐसा मामला जहां पर Dr Sumedha की हत्या, जो कि 26 वर्षीय थी, उनकी निर्मम तरीके से हत्या कर दी गई थी। उन्हीं के, अ, जिस तरीके से उनका ही दोस्त बताया जा रहा था उसके द्वारा जो है उसकी हत्या कर दी गई। हालांकि वो भी एक डॉक्टर थे। वहीं पर Dr Sumedha जो कि दिल्ली में एमडीएस कर रही थी और होली की अगर बात करते हैं तो होली के समय पर वो Jammu में आई थी और ये भी कहा जा रहा है कि वो सीधा ही अपने दोस्त से मिलने चली गई थी, यानी वो घर पर नहीं गई थी। और उसके बाद उसी के घर में वही जो दोस्त उसका था जिसका नाम, अ, जिसका नाम डॉक्टर, अ, जुफर, जुफर बताया जा रहा था, उसी के घर में जो जब हत्या हुई थी उसके बाद जो है वो बताया जा रहा था कि उस लड़के द्वारा जो है खुद भी जो ही डॉक्टर जो जोहर थे उन्होंने भी जो है आत्महत्या का प्रयास जो था वो किया था, अपने आप को भी उन्होंने चाकू से गोंदा था। हालांकि Dr Sumedha की अगर बात करते हैं तो उनको बड़ी बेरहमी से जो था उन्होंने कत्ल कर दिया था। उसके बाद ये पूरा मामला आपने सुना होगा सोशल मीडिया पर काफी ज्यादा इस समय पूरा बवाल मचा हुआ है। ना सिर्फ jammuandkashmir का ये मामला, पूरे नेशनल लेवल पर जो है वो नेशनल मीडिया भी इसको जो है वो कवर कर रही है। इस मामले पर वो भी जो है अपनी जो है, अ, न्यूज जो है वो बता रही है और कहीं ना कहीं मामला जो है लव जिहाद से जोड़ा जा रहा है। वहीं अगर हमारे हिंदू संगठन की बात की जाए तो उस मामले पर भी जोर देकर वो कहा जा रहा है कि कहीं ना कहीं जो है ये मामला वही है और इसीलिए जो है इस तरीके के मामले होते हैं। उससे पहले भी आपने देखा होगा कि श्रद्धा और आफ्ताब के मामले की बात की जाए तो वही मामला जो है कहते हुए ये jammuandkashmir में मामला इस समय चल रहा है। वहीं पर आपको बता दूं कि इस समय Jammu में इस खबर को लेकर काफी जाए जो चर्चाएं हैं वो देखी जा रही हैं और उसी बीच में एक बड़ी खबर आ रही है कि, अ, जो Dr Sumedha थी और उन्हीं के साथ जो दूसरा आरोपी जिसने उनकी हत्या की थी, जिसका नाम डॉक्टर जोहर, अ, महमूद था, उन्होंने फिर से कल शाम जो है <clears throat> अस्पताल में ही आत्महत्या का प्रयास जो है वो किया है। क्योंकि आपको बता दूं कि पुलिस अगर देखा जाए तो जीएमसी बख्शीनगर में उनको जहां पे उनका ट्रीटमेंट चल रहा है और उनके ही जहां पे उनको, अ, एडमिट करवाया है उसी के बाहर जो है वो पुलिस कर्मचारी तैनात है ताकि डॉक्टर जोहर जो है वो वहां से भाग ना जाए। लेकिन आपको बता दूं कि कल फिर से एक बार जो है, क्योंकि पहले से ही जो मामला चल रहा है उसकी रिपोर्ट जो है वो जानीपुर स्टेश, पुलिस स्टेशन में पहले से ही दर्ज है, लेकिन सूत्रों का कहना है कि डॉक्टर जो जोहर है उन्होंने खुद से कल एक बार आत्महत्या का प्रयास जो है वो अस्पताल में किया है। आपको बता दें कि जो स्टिचेस उनको लगे हैं, जो टांके उनको लगे गए हैं, कल उन्होंने वो जबरदस्ती उखाड़ दिए थे ताकि वो कुछ दिन और जो है वो अस्पताल में रह सके। क्योंकि आपको बता दूं कि जिस तरीके से उन्होंने Dr Sumedha की हत्या की है उसके बाद पुलिस वहां पे प्रशासन तैनात है ताकि जब भी ये ठीक होते हैं इनको तुरंत से ही जो है अब वो यहाँ से पुलिस स्टेशन लेके जाए, क्योंकि हत्या का मामला उन पर पहले से ही चल रहा है। तो ऐसे में वो शायद ये चाहते हैं कि वहां पर वो और कुछ दिन जो है वो रहे, क्योंकि आपको पता है अगर अस्पताल से निकलेंगे तो सीधा उन पर जो है वो मामला रजिस्टर हुआ हुआ है, उसके बाद उन पर कार्रवाई जो है वो होगी। लेकिन कहीं ना कहीं इसी डर से जो है उन्होंने कल जो थे अपने टांके जो थे वो उखाड़ दिए थे, जिसके बाद वहां से लगातार खून बहने लगा। अस्पताल में जो मौजूद स्टाफ था उन्होंने तुरंत से ही इसकी शिकायत जो सुपरिटेंडेंट है अस्पताल के उनको शिकायत की कि इस तरीके से हो गया है, और सुपरिटेंडेंट ने फिर शिकायत जो है वो बख्शी नगर पुलिस स्टेशन में दर्ज करवाई है। आपको बता दें कि अस्पताल में आईसीयू बार आईसीयू वार्ड की अगर बात करते हैं तो वहां बाहर पुलिस जो कर्मी है, सुरक्षा कर्मी है, वो भी वहां पे तैनात है, ताकि जैसे ही डॉक्टर जोहर महमूद ठीक होते हैं उनको वहां से जो है वो भागने की कोशिश ना करें, वहां से उनको तुरंत वहां से आगे की कार्रवाई के लिए गए। लेकिन आपको बता दूं कि शायद वो चाहते हैं कि इस चीज से डर रहे हैं या क्या है, इस मामले को लेकर वो कल उन्होंने इस तरीके से खुदकुशी का जो है प्रयास है वो किया है। आपको बता दें कि डॉक्टर जोहर ने चाकुओं से गोंद गोंद कर जो है वो Dr Sumedha की हत्या की थी और इस पर उसी समय भी जो है उन्होंने खुदकुशी करने की कोशिश की थी। और कल एक बार फिर से उन्होंने यही प्रयास किया है, अपने आप को खंजर मार के, और पहले प्रयास किया था और एक बार फिर कल उन्होंने टांके उखाड़ कर खून निकलने लगा, ये प्रयास किया है, यानी दूसरी बार सुसाइड का अटेम्प्ट जो है उन्होंने किया है। वहीं पर संगठनों का कहना है कि ये किसी साजिश के तहत जो है वो Dr Sumedha की जो हत्या है वो की गई है। इसमें तमाम हिंदू संगठनों की बात की जाए, jammuandkashmir में एकजुट सरकार की बात की जाए, आम लोगों की बात की जाए, तो वो इस पर काफी कड़ा विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं। संगठनों का भी एक साफ तौर पर कहना है मामला लव जिहाद का है और ये भी कहा जा रहा है कि Dr Sumedha को इंसाफ मिलना चाहिए, डॉक्टर जोहर को जो है वो कड़ी से कड़ी सजा मिलनी चाहिए। कैंडल मार्च जो है वो Jammu में पिछले दिनों आपने देखा निकाली जा रही है। Jammu के लोगों का यही कहना है कि Dr Sumedha को इंसाफ मिलना चाहिए, उनके परिवार को इंसाफ मिलना चाहिए। मामला जो है ये लव जिहाद का है, इससे कहीं ना कहीं बहुत सारे एंगल जो है वो जोड़े जा सकते हैं, क्योंकि इससे पहले भी बहुत सारे ऐसे मामले हो चुके हैं। और आपने पिछले दिनों देखा होगा बड़गाम में भी ऐसा मामला आया जहां पर एक युवती जो कि तीस वर्षीय थी उसके भी शरीर के तीस के तीस टुकड़े कर दिए गए, उनको अलग अलग जगहों पर फेंका गया। तो कहीं ना कहीं काफी ज्यादा इस समय जो है jammuandkashmir में हालात खराब हो चुके हैं। अपने बच्चों को समझाएं, उन्हें हर समय काउंसलिंग दें, उनको बताएं सही क्या है गलत क्या है, ताकि किसी भी घटना का शिकार होने से बच जाएं, किसी भी तरीके की परेशानी से वो बच जाएं। इसलिए उनके साथ दोस्त बन के रहें, अपनी हर परेशानी जो है उनसे जो है उन्हें उनके साथ शेयर करें, उनकी भी हर परेशानी जो है वो पूछें, ताकि आने वाले समय में हमारे बच्चे जो है वो सेफ रह सके। फिलहाल तक के लिए बड़ी अपडेट थी, मुझे दीजिए बाकी अपडेट्स के लिए जो है वो आप बने रहे NewsinMirror के साथ। फिलहाल दीजिए इजाजत, नमस्कार।